पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की हालत फिलहाल स्थिर बनी हुई है। वे दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में भर्ती हैं। अब उनकी तबीयत में धीरे धीरे सुधार हो रहा है। बता दें कि बुखार और कमजोरी के चलते बुधवार को उन्हें दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया। इसके बाद से यहां पर उनका उपचार चल रहा है। एम्स प्रशासन के अधिकारियों के अनुसार अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराए गए मनमोहन सिंह की हालत में काफ़ी सुधार है और अब धीरे धीरे उनकी तबीयत ठीक हो रही है। वहीं उनके बीमार होने पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया और कांग्रेस सांसद राहुल गांधी समेत कई नेताओं ने बृहस्पतिवार को एम्स पहुंचकर उनका हालचाल लिया था। आपको बता दें कि मनमोहन सिंह को उपचार के लिए एम्स के कार्डियो न्यूरो केंद्र के निजी वार्ड में भर्ती कराया गया है। फिलहाल डॉक्टर नीतीश नायक के नेतृत्व में हृदय रोग विशेषज्ञ की टीम मनमोहन सिंह का इलाज कर रही है। हालांकि देखने वाली बात यह है कि मनमोहन सिंह का जब हेल्थ बुलेटिन जारी होता है तब डॉक्टरों की ओर से क्या बयान आते हैं और उन्हें कब तक अस्पताल से छुट्टी दी जाती है। बने रहिए ऐसे ही breaking खबरों से अपडेट रहने के लिए mobile news 24 पर। खबर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल mobile news 24 को सब्सक्राइब कर लें ताकि देश और दुनिया की तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।